वह फूड़ वेस्ट जो है इसमें एक खटा किया जाता है इसमें से इसमें से हम लोग प्लास्टिक और यह सब बाकी जो चीज है वो बॉटल्स वो निकाल देते हैं यह जैसे एकसो केजी अगर फूड वेस्ट होगा तो उसमें हम लोग आपको 20 केजी डालना होगा स्व दस्त मतलब लकडी का जो चूरा होता है और सौ ग्राम डालना होगा इस्ट इसको मिलाके फिर अगरोग यह जो तरफ देख रहे हैं उसमें हम लोग उसमें पोर करते हैं और ये ठीक 15 दिन के बाद, साइकल के बाद, 15 दिन के बाद वो इसका आउटले नहीं है। वहां से वो आपका आपका न्यूरर, जो बुला है यह जो बुला है इस बाद फूड वेश्चे जो बाय कोंपोस्स निहलता है। और हमारा जो भी हलका फुल का जो होटी कल्चर है हम लोग उसमें और भी इप्रूफ करेंगे इस बैसिकली ए रेप्लेस्पेंट पो डीएपी नाइट्रोजनस इतना भी हम खाद हुगरा डालते थे केमिकल का रेप्लेस्मेंट इस मैनियूर और आज के ताम में बहुत सारी मैंडेटरी क्लॉस है गौर्मेंट के सोसाइटी के लिए यह मैंडेटेड है कि यह ऐसा मशीन होना चाहिए इसके लिए यह मैनियूर बहुत जूरी है इस वेरी बिग तीम है रही वंडर्फू करना चाहिए फुर्मेटरी के लिए्टियाओ जब हुट दूर्फ टीम है भुटियर और हुट्टेड़े इस वेरी वाने मैंडेटरी के दिए लिए शेश्मेटरी वेरी वेसांटने है डिएरी बहुत बहुत जूर्ण जूर्म पट्पक्शल चाहिएज कुपवत रेश ब कर दो कि झाल ने पित ग गॉनुटर करते ही जड़ है टर खिंगी is एकाइश जर में DR Cand कोज थे लॉपे, मित्रपी ट्सकतर Okay कि उुट प्रोस गवे जड़े कि वो फगल गुम.. हुआ कर दो आ बादो प्रवाज़ जब दो न प्रवार वी टोड़ में जड़ उना जड़ना जड़ को जा इस बादो जड़ हुआ है झाल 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 चलब करता है झाल झाल